लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें ये एक शहर है इस प्रित्वी पर बसे हुए अनेक शहरों की तरह एक शहर यहां शिकार करने वाले भी हैं और शिकार से बचने वाले भी हैं ऐसी है यहां की जिन्दगी कि झालो के शहर हैं है कर दो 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 आता है कर दो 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 सो रहो क्या बोलो काफी नीद आ रही क्या है सोने का टाइम है सर हलो है हलो है किसका फोन है अभी ऐसी ड्यूटी है रात को सोने भी नहीं देते किस्मत खराब है मैं सो रहा था सर आप कहा है मैं बार में बंद हूँ सर आप क्या कह रहें सर वक्त को कोई रोप नहीं सकता मेरा भी वक्त वैसा ही है मन बात रुप में जाकर वहां पर सो गया था यहां कर देका तो बंद करके चले गया है यह बहर कप खूलेगा मैं क्या करूं सर ऑब सर आप अकेले बार में क्या करेंगे अरे ये कोई शेतान का पिंजरा नहीं है ये एक बार है यहां कुछ नहीं होगा आखिर में मुझे अकेले इस बार में रहना पड़ेगा मेरी हालत देखने के लिए सुबह आ जाना और हाँ अपने किसी रिष्दार को अपने साथ लेकर मताना अखेले आना ठीक है और हाँ एक बात बताऊ हाँ सर बोलिये ना आज तुमारी खर्चे पर मैं इस बोतल को खोल लूँगा ठीक है अब तुम सोजाओ अराम से गड़ नाइट स्वेट ड्रीम्स हालो? हालो? माववेलस ऐसी शार्प शूटिंग करने वाला हमारी फोर्स में कोई नहीं है मेरे बारे में करो मैं जानता हूँ अच्छा ग्रेंट ट्रॉफी में भी तुम एक बार ट्राई करो ट्राफी में शामिल होने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है कोई तो अंबिशन होना चाहिए अंबिशन क्या है जो काम कर रहे है उसे मान मर्यादा से करो तो डेपार्टमेंट हमें दबा देगा अभी तक तुमने क्या कमाया है सस्पेंशन या फिर पैसे सही काम करने वालों को सस्पेंशन दे देते हैं यह हमारी किस्मत है आजकल तो हर जगए यही सब चल रहा है तुम लेकिन अजीव हो एक आदमी को अपनी प्रतिभावों पर भी ध्यान देना चाहिए यह उसकी रिस्पोंस बीटी है अभी एक आदमी के उपर इतना प्रेशर है न यह उसकी रिस्पोंस बीटी है नहीं काउंसिलिंग के बाद हमें क्या करना कैसे रहना यह मैं अच्छी तरह से जामता हूं मैं उसके बारे में कुछ नहीं कह रहा और नहीं मैं तुम से जादा भी कुछ बोलूँगा चलो SP की पार्टी में चलते हैं आज पार्टी देने वाला SP कल हमें सस्पेंट कर देगा कैसी बाते कर रहे हो तुम हाँ मैं सही कह रहा हूं अरे वहाँ दो पेग मार कर चले आना नहीं मैंने शुरू किया तो फिर रुखना मुश्किल है इसमें मैं बहुत खतर नाक हूँ सार बालन को देखी कितने पेग हो गए मैंने जब शुरू कर दिया तो फिर आप यह भूल जाई कि कितने पेग पिएगा मैलाओं की ओम्र आदमी की तंखार बालन के पेग के बारे में नहीं पूछना चाहिए यह बालन लड़का यह लड़की ए रामा चुप नहीं रहेगा लड़का यह लड़की मैं बताता हूं बताओ बालन सोरी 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 सर कोई बात नहीं तुम यहीं रूको नहीं मुझे इनके साथ कुछ जरूरी बाती करें मैं वहीं जा रहा हूं कि मैं भी एक हाथ आज मता हूं कि कैसा है अभी वो केस कहां तक पहुंचा एक आदमी को अरेस्ट करने गया तो इन्विस्टिकेशन शुरू करने से पहले ही निकल गया दोबारा हमने उसे पकड़ कर अंदर किया जाओ घर जाओ कहेंगे अब क्या करें हमारा कुछ सिस्टम ही ऐसा है कि बहुत मुश्किल होती है कि कंप्लेंड कर देते हैं ना सब सही समय पर घर जाए तो कोई किसी को कभी घर जाने के लिए नहीं कहेगा मै तो सही वक्त पर घर जाता हूं मैं तेरी तरह जोकर जेब में रखकर नहीं गूमता जुबान सबाल कर तेरी हरकत है ऐसी इसलिए बोल रहा हूं क्या करेगा तू च्छोड़ो से तुम चुप्राओ यूजलेस हां पैसा देकर इस पोस्ट पर आया हो ना इसलिए तो मैं जह दो आते है आ हो लोगया से तुम्म आ अ बालन अ इसलिए ना शुट्रका प्लेशिये स्दुट्थ ने खुश्वलेस ना जुट्रकार जए नहीं नंदे नदे गारारी ध्या और यूड्या से इसलिए जए ने कुट्रक्ष़द॥ ने आर्ड़र टीशनिये उनदे नही हुई टे अँपने हुई ऑजब गुटिए हुईह थागी हुई हुईह हुईद्ट हुईह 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 हो हुईह सुबह शाहब ने फोन किया था सॉरी सर हमसे गलती होगे हमें पता नहीं था मैं भी नहीं जानता हूं कि क्या हुआ आज रात को भी मैं यहीं आऊंगा तुम यहीं पर टिपटी करते हो ना जी तो जाकर सोचाओ मैं हिफाज़त करूंगा ना हाऊ क्या है हाम मैं घर पेंगूं क्यों κया कब अ झाल झाल कर दो कर दो एक आदमी को बहुत ही बेरहमी के साथ मार कर यहाँ पर लटका दिया गया है केरल राजी के नामी गिरामी व्यवसाई कुरियन मर्गीश पुझाकरन के बेटे थॉमस पुझाकरन की ये लाश है इस हत्या के पीछे कौन हो सकता है ये जानने के लिए पुलिस ने कारवाई शुरू करती है आई हम शहर के आईसपी अब्दुल लतीव से बातचीत करते हैं सर इस हत्या के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कैमरा में सपनी के साथ मैं हूं राम जी परसात नेट्वर्क चैनल से शनी से कट करो या जल्दी से कट करो यह पकड़ो बारन भाई यहां आप अराम से टाइम स्पेंड कर रहे हैं क्या करें। बहुती दर्दूनाग हाथसा है ये। ये जिन्दा था तो क्या क्या किया होगा। तू जाकर आ एक मिनिट केरल राज में थॉमस पुणजाकरन के हत्या बहुत ही बेरहमी से कर दी गई है। केरला राजि के नेताओं से हम बात करेंगे शरिशी पी जॉनिय में लेहम से बात करने के लिए फोन लाइन पर उपलब्वत हैं और हम उनसी यह जाननेगे के उनकी इस हत्या के बारे में आकर क्या प्रत्य क्रिया है प्रद्ट जॉनि पर जबकर lu कंघन के उसे के लिए उनकी खेली पता चल रहा गां बेरहमी से हुई है पता नहीं सच्चाई क्या है आप क्या कहते हैं बालंसर ठीक है लेकिन थोड़ी तकलिफ हुई ऐसी बाते क्यों कर रहे हो बालन सूली पर चड़ा कर उसे इसा मसी बना दिया जो जैसा करता है उसे वैसा ही फल मिलता है उसके लिए कुछ और दिया हो सकता है उसने किसी का क्द्र किया होगा बदले में उसे मार दिया होगा अरे हम क्यों चिंता करें जिसको मन्ना थमर गया जिसने यह थ्यां की है वह आगि ऐसा कुछ न करें यह ध्यान देना चाहिए नहीं तो आप जाकर उसे पकड़ लो और पूछताज करो क्या बकवास बाते कर रहे हो तो क्या बात करें यहां पर बात करो चलो चलते हैं चलो यहां से आपके आने से पहले यहां चर्चा हो रही थी आपके आते ही बाते बंद हो गई कुछ लोग आपकी बातों को बिल्कुल ही पसंद नहीं करते हैं ओ ऐसी बात है क् उससे हाथ मिलाने क्या बालन से कोई उल्टा बोलेगा तो उसका हाथ तूट जाएगा क्योंकि बालन इसी फाल्दू के बाते नहीं सुन सकता थैंक्यू वेरी मच उमा मैं पेशिंट के साथ कुछ दे रुख जाऊं सर तुम अपने रूर में हाँ लटीफ क्या सोच रहे हैं सर नो डौट इस ब्रूटल मॉर्डर इंटर्नल ओर्गन सब चीथरे-चीथरे हो गए हैं बहुत टॉर्चर किया गया हैं उसे डिटेल रिपोर्ट कब मिलेगी विदिन टू देज आल कॉल यू लटीफ थैंक्यू सर्के थामस पुंजाकरन की बॉड़ी को पोस्मॉटम के बाद उनके परिवारवालों को सौब दिया गया है अंतिम संसकार कल सुबा 11 बजे आट बजे टाउन वाल में उनके अंतिम दर्शन के लिए बॉड़ी रखी जाईगी क्या बात है आज बहुत धकेवे लग रहे हैं और भाग करते करते में परिशान हो गया हूं तो भागो तीन वक्त खाना खाने के लिए भाग दो करनी पड़ेगी ना थामस पुंजी करन की मौत की निउस कब तक चलेगी बहला इस बारे में कोई बात नहीं करनी है मुझे भ खाओगी हां तो कैसा है पुंजा करन केस का पहला दिन पुलीस वालों को कुछ क्लू मिला है क्या अब ही तो नहीं पुलीस वालों को बहुत दौड़ भाग करनी पड़ेगी वाट आप यू डॉक्टर मिसिस उमा अंदरजनम मैं कुछ भी कहूंगी तो इसकी ब्रेकिंग कि किसे भी हर तक जा सकता है मैं अची तरह से जानती हूं इसे अच्छा इन मोहतरमा की बज़े से ही मैं अभी तक रिपोर्टर बना हुआ हूँ बालन भाई मैं कपड़े चेंज करके आता हूँ भाईया आटपसी के वक्त में उनके साथ ही थी उससे बहुत बेरहमी से मारा गया है बेरहमी से ऐसा क्या प्लान था कोई बड़ा प्लान लगता है जरूर किसी एक्सपर्ट ने मारा है लूकोस भी दिया था ताकि वो जल्दी ना मरें कुछ पल के लिए ही सही लेकिन वो तो त्रडप त्रडप करी मेरा था यह जीजस का कोटेशन है पुलिस जब ढूंड लेंगे तो पता चलेगा क्या बात हो रही है मेरे सामने भी कुछ को हो सारी बाते बस तुम अकेले में कर लेती हो हमें काम करेंगे चंगनाचरी से कुछ रहते हैं for a supper in the eternal memory of the great Thomas Korean पंजा करें गाड़ी निगालो चलो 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 हाँ ठीक है जॉर्ज मैं चलता हूं ध्यान रखना क्रिमेशन हो गया अभी पिदा जी बात करेंगे मैं नहीं कर सकता क्या वादा जी हो मिनिश्टर साहिब से हमारी फोन पे बात हुई थी उसे किसने बारा पूछ रहे थे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है उन्हें आने दो वो कैसे है अभी वो रूम में किसी से मिलना नहीं चाहते सर आप अकेले जाकर मिलिए हम तुम लोग यहीं रुको कैसे है आप आखिर उसके गलती क्या थी मैं यही सोच रहा हूँ अब इस बात कम है क्या जवाब दो सर इसे जिसने भी किया है कानून के मुताबिक उसे पकड़ कर सजा दिलवाने का इंतिजाम किया हूँ कानून के सामने नहीं मेरे सामने एस्पी रामदास आज ही चार्ज लेगा एक स्पेशल इंवेस्टिगेशन टीम बनाएगा वो कहां है वो वो कॉन्फरेंस में है थोड़ी दिर में मैं आपकी बात करवाता हूँ पुन्जे करन के केस में अभी तक हुए इंवेस्टिगेशन के डीटियल्स को डिसकस करने के लिए मैंने आपको यहां बुलाया है केस डैरी मैंने देखिये पोस्ट मॉटम रिपोर्ट से पता चलता है कि मारने से पहले उसे बहुत बेसबरी से टॉर्चर किया गया था हमें इसके पूरे डीटियल्स में जाना पड़ेगा इस केस की शुरुवाती इंवेस्टिगेशन लतीफ नहीं किया है न यह सर सारी डीटियल्स कल तक सब्मिट करने का ओडर है सर ऐसा क्या है उसमें सर थॉमस के काफी सारे दुश्मन थे यह कोटेशन उनका बनाया हुआ हो सकता है वैसे वो तो बिजनेस में भी इंबॉल्ड था अंदर से भी बाहर से भी उसी रास्ते से एक कोटेशन आ सकता है एनिवे दिस इस वेरी सेंसिटिट केस इसकी वज़ा से लोगों में हंगामा हो सकता है एस वाल फ्यू नोग भी इस केस के फाइनल रिजल्ट का इंटजार कर रहे होंगे मरने वाला अगर ताकतवर था तो मारने वाला भी ताकतवर होगा सो हमें जल्द से जल्द से पकड़ना होगा और इंवेस्टिगेशन खत्म करनी होगी दा सौल गुद नाइट सर लक्तीफ सर वो अपना C.I. बालन हिंद्र कहा है वो शराबी बालन सर वो तो सस्पेंड है सर वो मैं जानता हूँ इस समय कहा है वो आज कल यही है सर बिजनेस में चला गया है वो रियल स्टेट, शेयर मार्केट अपनी लाइन बदल ली है उसने ऐसा है अपना सर अपना सर हालो कौन बोल रहा है मैं बोल रहा हूं मैं कौन नाम नहीं क्या नाम है बेवडा बोला तेरी तो नाम बता अपना मेरा नाम जनकर क्या करोगे हिम्मत है तो किच्छन में आ जाओ किच्छन हाँ भाई रामदास भाई क्या हुआ तु आज कल टकला होता जा रहा है वह सब मत बहुत दिन हो गए हम दोनों को साथ प्याज खोब पिएंगे पहले यह लो और प्यो शुगर है क्या फास्टिंग के बाद 220 तुम्हें कैसे बता चला यह सब देख करके तुम्हें चक्कित हो गया सेटप जबरदस्त है प्रॉपर्टी भी बहुत है अच्छा नहीं तो क्या और काम क्या है इंसानों का इस्तेमाल होने वाले सारे काम शेयर मार्केटिंग डियल एस्टेट अपनी जो पुरानी होब यह उसको छोड़ा नहीं है किनारा कर देते हैं तो मारे बच्चे कैसे आँ वह पहले जैसे खेलने कुदने वाले बच्चे नहीं रहे एक तो डॉक्टर है और दूसरी इंजिनिरिंग पढ़ रही है वक्त कैसे गुजर गया पता ही नहीं चला वक्त तो रुकता नहीं है ना मैं तुम से मिला हूं यह वह बालन इंकल से मिलने का मौका नहीं छोड़ेंगे रियल एस्टेट ब्रोकर से वह थोड़ी बहुत उधार भी चाहेंगे नहीं तो वह लोग मेरी जान खा जाएंगे तुमने तो अपना दिमाग चला है तुम तो पुलिस वाले हो मान लिया मैं सिर्फ पुलिस वाला हू तुम केरल पुलिस हो सिर्फ इतना ही नहीं स्मार्ट रियल एस्टेट ब्रोकर भी हो और हर्शत मेता के जैसा बन गए हो लिविट यह बताओ सावित्र कैसी है वो तुम्हारे बारे में पूछती रहती है अच्छे मूड में वो कहती है अब बॉटल लेकर आएगा बालन य यहां वो लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं वहाँ पर चलो नएक दिन आओंगा जरूर आओंगा मैं इंतजार नहीं करवाता हूं वैसे तुम जैश्री से मिले है हां मिला डिवर्स पेटिशन सूट करने के लिए हो तयार है एक बात जानते हो वह पुझयकरन केस जो ह कोई reality show कर रहे हो I'm signing off from the show कह रहे हो तुम मेरी बात मानो यार नो अब बिग नूँ है अब अब शॉर ये पुझयकरन तो तुम्हारा राइवल है न मेरा राइवल सर्फ उपर वाला है और यह मेरे लाड सस्पेंशन है वह उसका बदला था और तुम उसका बदला लेना चाहते थे हां चाहता तो था लेकिन वह डिस्मिस हो गया वेट वेट आप कौन है आली कोया यहां क्या करते हैं मैं यहां पर ड्राइवर हूं यहां काम करता हूं यहां परिवार का हिस्सा हूं यह मैं खुद नहीं जानता है वर्गी सर हैं क्या अंदर हैं उनसे कह दीजी हम लोग आये हुए मैं अंदर जाकर बताता हूं यह उनका बहुत खास आदमी है, पुंजा करन जी को रास्ता दिखाने वाला यही आदमी है सर Sir, my condolences, I am S.P. Ramdas बैठ यह Thank you, sir Sir, if it's fine, मैं आप से कुछ पूछताच करने आया हूँ Thomas के कुवैज यात्रा का रियल परपस क्या था? Business trip यह politics के अलावा और क्या-क्या business है उनके? पुंजा करन के लिए politics कोई business नहीं थी Sir, मेरा यह हाँ, hotels, import, exporting, agriculture इसके अलावा यह इल स्टेट का भी business है यह सारे काम Thomas ही देखता था ना? सिर्फ इतना ही नहीं, Gulf countries, Bangkok और श्रिलंका और भी देशों में business शुरू करना चाहता था ना वो? हाँ, traveling उसका passion था वो George Joseph भी उसके साथ business में partner था? वो business partner नहीं था, वो मेरी छोटे भाई का इकलोता बेटा है इस business और politics में Thomas का कोई दुश्मन था जिसे आप जानते हो? इस बारे में तो मझे कोई जानकारी नहीं है ठीक है, हो सकता है कि Thomas को हटाना या फिर उसे मिटा देना ही किजी दुश्मन का लक्ष रहा हो ऐसा कोई व्यक्ति आपकी party में या विपक्षी party में सुनो, S.P. किस एंगल से तुम ये सब कुछ कह रहे हो? कई एंगल से सोचना पड़ेगा, S.P. के नियम के नुसा बस करो! पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर 5-6 साल काम कर चुका हूँ, मैं सब जानता हूँ, पुलिस डिपार्टमेंट के बारे में उसके काईदे खानून के बारे में अगर आप पुलिस में पांच साल रहे थे तो इन्वेस्टिकेशन में पुलिस की मदद करनी चाहिए ये तो पता होगा हम दुबारे आपसे मिलने आएंगे सर पुंजा करन सी हत्या में उनके दुश्वनों का हाथ है ऐसा राज्य के पत्रकारों का कहना है और पीसे जोनी जो MLA है उनका कहना है कि ये हत्या राज्य नीती के चलते की गई है और यही बात उन्होंने पत्रकारों को भी बताई है उन्होंने कहा है कि वो इंटरपोल की मदद लेंगे हेगडा क्रिस्टी का बेटा ही ये चैनल चला रहा है समझ लो क्राइम थ्रिलर का पैरलल है ये तुम नाराज मत हो इन्विस्टिकेशन जनरलिजम ने पुलिस इन्विस्टिकेशन को मदद की है ऐसा इतियास है मैं नाराज नहीं हो बाला मुझे एक प्रापर आधार नहीं मिल रहा है ये तकलीफ है अगर ये क्राइम प्री प्लैंड है तो फिर गुनेगार ने पुलिस को भटकाने के लिए कुछ तो गिमिक बनाया होगा मुझे लगता है इस केस में ऐसा ही कुछ हुआ है उससे प्लैन करके नहीं मारा भलके मारने के बाद प्लैन किया एक मास्टर ब्रेंड की टैक्टिक्स है उसके पीछे ये तुम्हारे सिर्फ गेसिंग नहीं है something in it नहीं भाई he deserved it ये किसी चीज का बदला लेने के लिए किया गया है यह क्राइम हुआ है तो इसके पीछे एक क्रिमिनल है और वो कौन है से ढूड़ना पुलिस का काम है भाई दिमाग चला रहे वहाँ देखते हैं मैं जानता हूं इस ऑफिसर के बारे में डिसीपी ने बताया था हूं इस शेहर के अंदर इनकी बहुत इज़त है सर देखिए हो सकता है यह भी इसके एक वज़ा हो लेकिन मैं भी ज़रा काम में बीजी था यह मैं जानता हूं कोई बात नहीं सर यह आदमी सर्फिस में नहीं है क्या आप जानते नहीं है सर थामस को मारने वाला यह है यह सब जानते हैं जार्ज यह थामस कहां है यह देखना ही रहा है क्या आप भी नहीं सर आप न्यूस्पेपर नहीं पढ़ते हैं क्या सर मैं न्यूस्पेपर ही पढ़ रहा हूं यह सर थॉमस के राज की चावी दरसल जॉर्ज के हाथ में है क्या चावी और क्या राज पूरी खुली हुई किताब थी थॉमस की जिंदिगी किताब में लिखा सब मिट गया होगा दुश्मन तो ऐसा ही कहेगा जूठा केस बनाने के लिए सोचा था लेकिन क्या हुआ यह दुश्मन का मतलब क्या हो एनिमेज गंदी पॉलिटिक्स है ना सर कुछ पलिस वाले भी शामिल है वह अभी सर्विस में नहीं है जिन्दा हो यह मेरा महाभाग्य है सर मैं आप से सीधी सीधी बात कर रहा हूं ऐसे घटिया इंसान के सामने ऐसा खेल मत खेलो तरी तक क्या तुम से सर्विस में नहीं यह तुम जानता हो रहा है वह यह वह घलाए लापा से बात करना चाता हूं यह बिलकुल अपने बाप के जैसे है इसके मुंसे कुछ बालन को तुम पहले से जानते हो गया जानता हूं बहुत ही घटिया है खेर छोड़ो जाने दो यह बताओ जॉर्ज कुवेट में रहते वक्त वो थॉमस कहां गया था यह तुम जानते हो यह बगवान यह कैसा सवाल है कुवेट से उसने मुझसे दो बार बात की थी हमें कैसे पता चलेगा कि उसने कुवेट से बात की थी तिमसे मेरे पास नंबर है कि लो इस नंबर से फोन किया था हाँ डबल जिरो नाइन सिक्स फाइव सिक्स फाइव वन जिरो एट जिरो टू तो कुवेट का फोन है थैंक्यू जॉज तुम्हें यहां बुलाया माफ करना सर आप अपनी ड्यूटी कर रहे हैं आप मेरे लिए काम कीजिए जिसने उसके साथ ऐसा किया है उसे आप मेरे सामने खड़ा कर दीजिए बागी यह पुंजा करन वाले देख लेंगे चलता हूं सर यही है सर असली दलाल पावर ब्रोकर यह जॉर्ज हमारा बालन भाई और वो थॉमस पहले जरूर इनके बीच कोई ने कोई इशू रहा है आई स्मेल सम्पिंग रॉटन बस आगए अरे कहां थे आप अब तक जल्दी आना चाहिए था ना मेरे लिए खाना बना कर रखा की नहीं खाना बनाने के लिए यहां कुछ है ही नहीं रात को आपको पुलीस वाले लेकर गए थे तो हम तो बहुत डर गए थे तो मेरे लिए ग्लास पानी लेकर रहा है क्या हुआ दादा पूश्टाच करने के लिए बुलाया था उन्होंने पुलिस स्टेशन में पुंजा करन के घर में पिछले 35 सालों में कभी पुलिस वालों को नहीं देखा मैंने यह काफी खतरनाक पुलिस वाले यह लीजी पिद तकलीफ दी क्या मुझे उन्होंने कोई तकलीफ नहीं दी अगर दी होती न पुलिस हर जगह डूंडेगी और अंत में हमें भागना ही पड़ेगा उसने कुछ न कुछ गलत किया होगा तभी तो उसके साथ ऐसा हुआ यह सजा उसे मिलनी ही चाहिए थी कहीं जाके छुप ज चैने सलीट नहीं करना चाहिए असानी से जाती नहीं है अरे बहुत सारी बातें बदल देती है पुलिस यम्राज अंदर है क्या मुझे लाने के और लेकर आया हो क्यों ना मैंने इस बारे में पूछा है और ना उन्होंने ऐसा कुछ कुछ कहा है अची बात है सर अभी आप जानते हो अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान कुछ एविडेंसेज क्लेरिफिकेशन मिलती है अनेक्स्पेक्टेडली नई बाते पता चलती है अब उस पुझाकरंट के केस में हमें जो एक बहुत इखास सुराग मिला है अनफॉचुनेटली वो बालन के खिलाफ है सो दिस मीटिंग इस स्ट्रिक्टली ओफिशेल समझ गया है आप सवाल पुझेंगे मैं जवाब दूंगा बालन तुम इस थॉमस पुझाकरंट से आखरी बार कहा मिले थे एस बालचंदरन ओफिशल ये मेरा नाम है ओके आप पुझेंगे मैं उसका जवाब दूंगा जू कर दो दो उसी दिन उसी होटल में रूम नंबर 3002 में ये थॉमस पुझा करन ठहरा हुआ था उसके उल्टे नंबर में बालचंदरन था 2003, करेक्ट है न? हाँ, करेक्ट है तुम वहाँ क्यों गए थे? कुछ नहीं, पत्ता खेलने गए थे, आप जानते हैं मैं नहीं जानता हूँ सब जानते हैं कि मैं उस होटल में सिर्फ पत्ते खेलने जाता हूँ किसी स्टार होटल में पत्ता खेलने के लिए जाते हो यकीन हो जाए कुछ ऐसी बात करूँ न? ये भाई के इनिफॉर्म का कन्फिजन है, विश्वास नहीं होगा मत कीजे विश्वास अरे सर, बालन भाई ऐसे ही गेट अप में हमेशा रहते हैं चे मई से नौ मई तक उस थामस पुझा करण के मिसिंग होने के दिन से तुम इस शहर में नहीं थे कहा थे? मसान कोडी, मसान कोडी मसान कोडी, वहाँ पर कहा ठाह रहते? मैं और मेरा फ्रेंड जंगल में जंगल में? क्या करने गए थे वहाँ? एक शेर के साथ मिटिंग थे answer my question ओके, तुम वहाँ पर क्यों गहते हैं? शराप पी कर गूम रहा थे यह धौमस पुझा करण ही है बालन के सस्पेंशन के पीछे टॉप सीक्रेट था, यह आपने धून लिया हाँ excellent मस्ती का खेल नहीं है सर मैंने बाहर किसी को भी नहीं बताया है और इसी की वज़े से मैं सस्पेंड हुआ हूँ इतने बड़े पुलिस डेपार्टमेंट में सभी जानते हैं टाउन स्टेशन में मैं सियाय था जब वहाँ एक फोन आया सत्य और न्याय के साथ चलने वाला इंसान constable वेलाएदू आत्महत्या की कोशिश करके वह आएसीओ में था क्या हुआ अब मेरी बेटी स्कूल कई थी वापस नहीं आई हाज रोस स्कूल से छूटकर आपउस करके छे बजहें तक वह घर आ जाती थी लेकिन आज वह आनी नहीं सतानी मेरी बेटी मिलेगी या नहीं मैंने उसकी डारिक चेक की थी तो हमारी बेटी मिले गया नहीं तुम चुप रहो रादिका रादिका यह सब क्या है यह बगवार अपने क्या करूँ यह क्या क्या अपने सुनिये यह क्या हो गया डॉक्टर मेरी बेटी आप रोबत मैं ले आओंगा आप सुनेंगे तो आपका सिर्फ हट जाएगा दस्वी क्लास में पढ़ने वाली विलादुम की बेटी ड्रक्स लेती थी और स्टार होटल में आइस क्रेम सिर्फ वो ही नहीं उसकी साथ ही मरलिन भी सर इस पिटो फाइल के बारे में आपने सुनाएक है काव मारो भोगा तथ्य मारो ये कहते हैं साल की लड़कियों में काम शक्ती ज्यादा होती है कुछ लोगों को लड़की सप्लाई करने वाला वो थौम अस्पुझा करने फैमिना ब्यूटी स्पॉट की मालकिन निर्मला बेहन निर्मला बेहन का बॉइफ्रेंड दस सालों से है सौफ्ट्वेर इंजिनियर प्रदेश नाम ब्यार बेहन के लिए सौफ्ट्रेंग और निर्मल प्रसाद कोकेन ब्राउन शुगर अफीम गांजा इन नशीली चीज़ों को सप्लाई करने वाला तो को मरा गूप में रिकूट कने वाला पैगोड़ रसाद कोनर पैगोड़ रसाद नशीक अद्ड़ पैगोड़ रसाद मस्मूत खुबसूरत लड़की बहुत खुबसूरत है यार वो खुबसूरत है इसलिए तो तुमारे हाथ में आईए एंजॉय करो यार निर्मला को मेरा टेस्ट अच्छे से पता है ऐसी नजाकत वाई लड़किया मुझे बहुत पसंद है और तिखे अपना बना के जिन्दगी का मुझा ही आजाएगा यह जोड़ यह लोग मूठ आया अंदर क्यों खुश्यार है हाँ पड़े तो हम कहीं भी कैसे भी पहुंच सकते हैं अपने शक को दूर करने के लिए से पुलिस्टेशन समझा खाए क्या क्या का पेरी तो तेरा यह पैगोड़ा यह कोई ध्यान करने का इस्थान नहीं है यह क्या है मैं अच्छी तरह जानता हूं छोटी बच्चियों के साथ और याशी करने का यड़्डा है तो गया कांसर अब तेरा यह शौक आगे नहीं बढ़ेगा अपने शौक के लिए ही जीता है यह थोमस तुम लोग मेरा बाल भी भागा नहीं कर सकते हैं यह वही पुराना डायलॉग है जो मैं बार बार सुनना नहीं चाहता चलबए वहाँ जो लड़कियां थी उसमें वेरा यदम की बेटी भी थी हमारे पूरे केरल में यह ग्रूप पहला हुआ है यह लोग कम उम्र के लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं प्यार से बात करके ब्लैकमेल करके यह उन्हें अपने पक्ष में कर लेते हैं शरीर और मन्स से बरबाद हुई इन लड़कियों को हम या तो मेंटल एजाइलम में पाते हैं या फिर रेलवेट ट्रेक पर पाते हैं पुझा करेन के अरेस्ट के बाद मैंने उसके खिलाफ एक दूँ करने की सोची लेकिन आप जानते हैं क्या हो कुछ भी कुछ भी नहीं हो पाया उसे पकड़ कर पुलिस टेशन ले जाने से पहले उसका रेलीज ओर्डर आ गया मेरे खिलाफ टेपाट्मेंट एर इंक्वाइरे फॉर मल्टिपल चार्जिस मौत से बच्चा कॉंस्टेबल वेला युदुम भी गवाई देने को तयार नहीं और पता ऐसा क्यों है उसे जान का खत्र है अपनी इज़्जत प्यारी है तो बता यह मैं क्या करूँ ऐसे मर्दों के हाथों से लड़कियों को बचाने के लिए उन्हें सही रास्ते पर लाने के लिए कुछ तो करना चाहिए यह मैंने सूचा क्योंकि यह पुलिस डिपार्टमेंट की पूरी जिम्यदारी है और उनको डिस्कस करने के लिए मैं आपके पास आ रहा था पूरा डेड़ महीना मेडिकल कॉलेज में मैं जिन्दा रह पाऊंगा यह मैने कभी सोचा नहीं था अब डेपार्टमेंट मुझसे पूछ आज करेगा जूटे केस के बारे में यह भी नहीं सोचा था अभी भी केस चल ला है अच्छा पर बालन भाई अटेम्ट्टू मर्डर केस फाइल तो कर सकते थे न यह अच्छी तरह जानते हुए कि यह किस ने किया है अच्छा क्यों किसके मदद से क्योंकि वो तो मर चुका है वो किस ने किया था यह मैं जानना चाहता हूं कि मैं नहीं जानता है वो आखें नहीं जानते हैं और रहे रहे हैं कि अच्छा कि अच्छा कि यह अपका काम है बेचारा, दास की समझ से अभी भी खतम नहीं हुई लतीफ तुम उसकी मदद क्यों नहीं करते है सर मैं, मैं क्या कर सकता हूँ सर बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मुझे फेवर करना होगा केस की सारी डीटेल्स मुझे भीजनी होगी स्पेशली पुझा करन की सारी जमपत्ति के बारे में और उस जोर्ज जोसेफ के फुल हिस्ट्री, सब का वीडियो, सब ही हम एक नई केस फाइल ओपन करेंगे तो हमारी टोपी निकालने का प्लान है, डर गए क्या डरनी की क्या वाद है सर, रियल स्टेट तो है ना हम दोनों मिलकर जबरदस्ट चक्कर चलाएंगे और राज करेंगे सर लदिव तुम्हें क्या लगता है सचकौंँ तो मेरी कुछ समझ में नहीं आएगा याज़ाएगा का नाहीं माड़र कुवेद के लिए निकला थामस पुझ में इस फ्लाइट में नहीं चड़ा !! लेकिन गौर्जुश किख रहा है कि उसने कुवेद से फोन किया था उसने फोन नाम दिखाया था और उसके मताबिक पुझ से फोन किया था वो नमबर में दिखाया तो फिर फ्लाइट में चड़ने से पहले उससे किसे नेके नैप करके तीन चार दिन टॉट चर करके मार के से पहले प्लाइट का दिया राइट मतलब जौर्ज योसफ ने जो कुछ भी कहा वो सब जूट है क्या पता रहे सर रिपोर्ट तो कैम्प इमेडियेटली सर एस्पी सर का मैसेज है कुछ कर्फ्यूजर ने सर यह सब कुछ कर रहा हूं उन्हें पता चल गया तो सर मैंने मेसेज किया था सिस्टम से लेकिन यह तो रामदार का नंबर है ना आज कल तो यह बहुत ही इजी है मॉबाइल लंबर स्पूफिंग कोई किसी भी नंबर से बात कर सकता है और कर सकता है इस चौर्ज जोसफ का पता है अभी तो पुलिस की नौकरी भी नहीं है फाल्तु रहने से तो अच्छा के कुछ न कुछ किया जाए कम्पिटर इस गुड फ्रेंड तो चलो निकलो यह तर देतो था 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 झाल के बात कर सकता है कि बाउत इंट्रेस्टिंग ट्रनिंग पॉइंट मिला है उस जोर्ज जोसिफ का रिसेंट ट्रंजिक्शन देखा तो एक विचितर बात सामने आई मरकरी में एक स्टेट बंगला पता है फॉरेंसिक सर्जेंट डॉक्टर चंदरबाबू का है जो किसी वीर महावली से उसने खरीदा है या तो जॉर्ज का होगा या फिर बेनामी होगा रहने दो लेकिन चंदरबाबू ने इसे कैसे खरीदा उसके पास इतना पैसा कहां सा है इसलिए शक हो रहा है तो ये बंगला पुंजाकरन ने उस डॉक्टर को दान में दिया होगा ऐसा है क्या सर बिलकुल ऐसा ही है ऐसान जताने के लिए डॉक्टर चंदरबाबू और जॉर्ज आपस में मिले हुए हैं लेकिन मरे हुए थामस के साथ कुछ लिंक है कर छोड़ो लेकिन इससे अच्छी एक बात और सामने आई है डॉक्टर उमा को जानते हो मैंने डॉक्टर उमा से पूश्टाश की करन उसे बुलेट से मरा है तो पता है इसमें सबसे बड़ा एविडेंस क्या है वह बुलेट चंदरबाबू ने उसे चुपाया होगा आप उस दास के साथ कमिनिकेट करो वह आदमी कन्विंस हो जाएगा एक्स्क्लूमेशन पॉसिबिलेटिस की बारे में उस डॉक्टर से डिसकस करो और याद रहे इसमें मैं जड़ा भी इनवाल्व नहीं हूझ डॉक्टर उप नहीं है अगर आप बताएं कि तो अच्छा होगा सर नहीं मैं हाल ही में दास से मिला हूं अगर मैं फिर उस से मिला तो वह सुचेगा कि मैं से मैं गैट कर रहा हूं इसलिए लातिव तुम बता दो, सक्सेस हुए तो उसके क्रेडिट तुम्हें मिलेगी Sir, let's hope for the best उन्हीं तेरी कर मॉर्डर केस मैं ही देख रहा हूँ, उसके फाइल मेरे पास है कौन डॉक्टर हुआ? वो अभी बच्ची है, क्या जानती है वो? हाँ, ठीक है, ठीक है क्या कर रहे हो तुम, सुबह के 11 बच्चुके है, स्कूल नहीं जाना है तुम्हें, तुम्हेरी सवालों का जवाब दो तुम, क्या हूँ, आजो, आजो, रात को प्रिंस्पल ने मुझसे बात की थी, अटेंडेंस भी पूरा नहीं है रिपोर्ट कार्ट में सारे के सारे रेड मार्क्स है, स्कूल के बजाए आखिर तु कहां जाता है बता, यह पढ़ाई नहीं कर रहा है श्रद्धा, वाट्स हैं तुम ने इसका साथ दिया तो बहुत पुरा होगा, तुम्हें खराब कर रही हो इसे, बहुत ब्राइट है, अलुकल है यह यह एक न रएक नए क्स्परिमंट है इसका नाम है कार्डियोवाटल इवाई टिवर्न कार्डियो अटैक, इत के बीूस ओर चिप्र हर्ट अटेक प्रिवेंशन तुरी चिप, टिर एक नहीं पाप प्लीज, तुमीट प्लीज आपक्वाइ नहीं नहीं तुम अपना मुझे बन रखो अगर तुम दुबारा कम्पेटर को बैठे तेर रात तक नेट चलाने का पागलपन किया अगर तुम ने तो तुम दोनों को माँ ढालूँगा इस मैट जाकरी से किसी साइकेटरिस्ट को दिखाओ नहीं तो मुझे ही कुछ करना पड़ेगा डॉक्टर थामस पुझा करन की ये आटोपसी रिपोर्ट है डॉक्टर इस आटोपसी रिपोर्ट में हमें शेक है कि कुछ कॉंटरडिक्शन्स और कुछ ओमिशन्स है उन्हें क्लियर करना होगा इंपोसिबल ये बहुत ही इंपोर्टन केस से ये बात मुझे पता थी इसले मैंने इसके एटोपसी में कहीं कोई लापरवाई नहीं किये लेकिन आप लोग एटोपसी करने के लिए दुबारा कह रहे हैं ये कोई मजाक नहीं है सर कुछ शक्स ही भी तो निकल जाते हैं न डॉक्टर क्या आपने कहा था कि मौत की वज़े कार्डियो अटेक है मैंने कहा था I am sure ओके डॉक्टर के रिपोर्ट में बाडी के एक हिस्से में जहां पर बुलेट का निशान था वहां पर कुछ खुन भी जमा हुआ था वो entry भी हो सकता है या exit भी होसकता है लेकिन body के अंदर वो बुलेट होनी चाहिए यहां exit भी नहीं है और बुलेट भी नहीं है ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि डाक्टर अगर ऐसा हुआ है तो बहुत independent है तो फिर हम body का रिपोस्त मॉटम कर सकते हैं आपकी एक शक्क की वज़र से आप चाहते हैं कि बोड़ी को दुबारा खोद कर बाहर निकला जाए ऐसा करने से आपको कुछ हासिल होगा नहीं चलिए मैं अगर ऐसा कर भी दूँ और कुछ हासिल नहीं हुआ तो इसका जिम्मेदार कौन होगा इस तरह की संभावनाओं को हम छोड़ नहीं सकते आप हमारा साथ दें या ना दें भी विल्टो इट यह आप क्या कर रहे हैं फादर एक बार लाज को दफन कर दिया तो बाहर निकल के तमाशा क्यों कर रहे हैं पुलीस के काम में चर्च कभी टांग नहीं आणाता है मेरे थौमस की आत्मा भी इन लोगों को क्या चाहिए सब कुछ तो इन लोगों ने कर लिया आप क्या चाहते हैं ये लोग वो थॉमस नहीं है उसकी आत्मा उसके शरीर को छोड़के जा चुकी है वो सिर्फ शरीर है इन्वेस्टिगेशन मैं बताऊंगा मैं भी पता करके रहूंगा इसके पीछे कौन मैं जानता हूं मैं चोड़ूंगा नहीं लतीफ तुम जाओ जॉर्ज इधर आओ जब थॉमस के बाप को कोई प्रॉब्लम नहीं है तो तुम्हें क्या प्रॉब्लम है मैं आपके इस इन्वेस्टिगेशन का जरा भी विश्वास नहीं करता चल निकल यहां से पावर दिखा रहे हैं मेरा बाई तॉमस ना टक मत करो चुक चप यहां से निकलो नहीं तो तुम क्या कर वो एक बुलेट है जो मिला है वो बुलेटी है ना डॉक्टर कोई खाने की चीज तो नहीं है ना तुरंट इसे लाब में दिखा रहा होगा श्यूर्ट विकस इस ना कंवेंशन टाइप अफ बुलेट मेरे ख्याल से यह कंट्री में गन की बुलेट है सब्सक्राइब कर लिए जबता सकते हैं जब तक हमें पता नहीं चल जाता यह बुलेट के इस गन से निकली है हम किसी भी निर्णे पर नहीं पहुंच सकते हैं सब्सक्राइब के बुलेट पोस्ट माडम के बादी बॉडी से निकली है ना सवाल करना आपका अधिकार है लेकिन हम जबाब दें यह कोई जरूरी नहीं है अब जाहिए आप लोग जाहिए मेडिया का हक है कि वो पुलिस से सवाल करे और आप उसका जवाब देना होगा मिस्टर राम दास हम लोगों को तो हंडेट परसंट सक्सेस मिल रही है सर मैं देख रहा हूं दास के चेहरे पे कॉन्फिटेंस आ गया है और सर यह जोर्ज जोसफ के साथ में धक्का मुकी करने देख ना तक उसने क्या परफॉर्मेंस दी ना सर्थ पुंजाकरन सामराज का अगला ताज उसे मिलने का मौका है चलने दो यह रती भाई यह सर वो बुलट मिलने से हमारा केस अब आगे बढ़ सकता है चंद्रबाबू ड़क्टर चंद्रबाबू है प्रेकू पुषाजी चरंदे हलो हाई ये बालन वैई बैठिये बहुत अच्छा सेटर बना दिया रेनुवेशन के टाइम आप क्यों नहीं आए फॉल बिजी था बिजनेसमेन बन गया है आप अच्छा वो हमारे डॉक्टर चंद्रबाबु का मर्किरी में एक बंगला है ना हाँ है वेरी ओर्ड वन अभी सेल के लिए रखा है जानता हूँ एक आदमी मेरे हत में आदमी मतलब की एक ग्रूप है बहुत पैसे वाला है पार्टी कौन है वो बाद में बताऊंगा इस प्रापर्टी को बहुत ही आराम से देखना पड़ेगा चा भी मेरे पास है अगर सच बताऊं तो डॉक्टर उस तरफ गया ही नहीं बस दो तीन बार मैंने और मैंनी टीम ने वहां जाकर खापी कर इंजो है किया था वहां माहौल बहुत डरावना है इसलिए तो मैं उसे देखना चाहता हूँ जब चाहो देख लो अगले हफते मैं भी चलता हूँ लेकिन आज के लिए मुझे माफ कर दो ठीक है तब तक बहुत वक्त हो जाएगा एक्जेक्ट लोकेशन बता दीजे आप मैं ही चला जाओगा हम तो काम कमीशन के लिए करते हैं यह जानता हूँ आप चिंता मत कीजिए पूल्डंगे लेकित वती है वी चलता हूँ आपनी लेकित है यह जाओगा आप लोकेशन भी चाहाँ के लिए माम पालकेशन वह बादाएब मेरह जाएब के लिए कि लिए लिए हम हमें दुए झालता है तकी लिएल वाय राम आफ लिए टाक झाल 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 जाल वाट डू वाट वांट सार वाट है वाट हैल्प सार मल्यालीयो आपको कैसे पता चाला इंगलीष बोलने के अंदाज से पिछले मेने की साथ तारीक को यहां का कोई लोकल आदमी नहीं बलकि बाहर का कोई आदमी आखके समान ले गया था अइसा हम कैसे बता सकते हैं यहां तो बहुत सारे लोग आते जाते हैं अच्छा अरे इसका बैकप मिलेगा अहां सेथ 45 दिनों तो बैकप रहता है ठीक है मुझे मैं महिने की साथ तारीक का फुल वीडियो चाहिए प्लीज मैं अभी लेग आता हूँ सार हम लोग जितनी मदद कर सकते उतनी करेंगे आपको एक बाद बताओ उस दिन हरताल थी कस्टमर भी कम थे आपको सर्च करने में आसानी होगी अगर जर्वत पड़ी तो वापस आओंगा ओके आई हेल्प यो इंगलिश अच्छी आपकी नमस्ते सार नमस्ते नमस्ते सब मन में जो सूच चाथा जब उसे सामने देखा तो कमाल है तुरंट पार्टी खरीद लेगी यह लिजे भाई तुमने पार्टी तो पकड़ ली अब अपनी कमाई 50-50 अरे नहीं तो क्या यह तो हमारे डील है यह डॉक्टर बहुत पैसा कमाता है क्या बहुत कमा रहा है सारे जादात को समालने के लिए उसका एकलावता वेटा सी ए की तरह है चार्टर अकाउंट बना तो बहुत पैसा मेरे गासे बहुत तो पैसा ही कमाना चाहता है आप लीजे मैं नहीं प्यूंगा अरे बाला भाई तोड़ा प्रिकत हो जाओ बाद में रगी सर मैं आपको कॉल करने है वाला था जब करो कम से कम वह सोला बार मैंने तुम्हारे औफिस में फौन किया था तुम्हारा सिक्रेटरी हर बार नीन में ही बात कर रहा था तुम्हारा डिपार्टमेंट ऑड़न रहता है क्या तुम्हारा डिपार्टमेंट कब जागेगा मेरे बेटे की हत्या किसने की है अगर दो दिन में इस बात का पता नहीं चला न तो मैं तुम्हारे माथे से पसी न गायब कर दूँगा बेटे को खोने का गम क्या होता है तुम्हें पता चल जाएगा ये मेरा आखरी फोन कॉल है अब काम करना शुरू कर दे इस केस की जो पोजिशन है उस पे मैं बरावर नजर रख रहा हूँ तू क्या बरावर नजर रखेगा कान खुल कर बात सुन अगर पाई एलेक्शन तक तक तुम और तुम्हारा डिपार्टमेंट इस केस को जादा खीच कर ले गया तो अंजाम बहुत बुरा होगा मेरे चार आदमी मंत्री मंडल के अंदर होंगे और तू बाहर हो जाएगा चो करना है सो समझ करकर अरे वरगिश सर आप ऐसी बाते मत कीजिए मैंने पूरी पुलिस फोर्स इस केस की पीछे लगा रखी है तू और तेरी पुलिस फोर्स ये केस में सी बी आई को हैंड ओवर कर दूँगा अरे नहीं सर आप चिंता मत कीजिए आज से डी जी पी को मैं तुझे दो दिन की महलत देता हूँ अगर तुने गुनेगार को मेरे सामने खड़ा नहीं किया तो मैं तुझे ना खड़े रहने के लायक नहीं छोड़ूंगा सर व शर्म करो सारे फोर्स की बेज़िती करा करके यहां खड़े हो IPS ट्रेइनिंग के वक्त इन्वेस्टिगेशन में गोड लिया है तो तुमने क्या सीखा एक छोटा सा क्राइम हुआ तो उसका केस CBI को सौपना चाहते उन्हें आप जैसे सेंसलेस ओफिसर्स पर विश्वास नहीं यू एंड यूर साइलेंस इस सस्पीशियस I strongly believe you have some personal interest in this case मुझे लगता है तुमारा घर बैठने का समय आ गया है रामदास सर किसी केस का investigation दरसल एक सचाई की आत्रा होती है ये मैंने IPS training में पढ़ा था सर इस केस में भी मैं सचाई को follow कर रहा हूँ इसमें बहुत सारी बाते चुपी हुई है सर इसकी ज़रूत नहीं वो बाहर बता देते हैं मेडिया का डर है राजनीतिग्यों का डर लोगों का डर हम बहुत आसा है मैं सुस करते हैं सर इन सारे सवालों का जवाब इस फाइल में मौजूद है सर ये क्या है पुझा करन केस का Special Investigating Officer SPT रामदास DGP को ये फाइल सौप रहा है ये फाइल आपको बताएगी कातिल कौन है with all evidences in details What? एफिचह को पीछे करों no comment, no comment no comment we can see no comment पीछे करों उनको अटाऊ यां से इसे पीछे प्लीज प्लीज तुमसे कहा ना तुम लोग पीछे हो जाओ कैमरे को पीछे करो हटो तोड़ दूँगा मैं इसे चलो किरल राज में कातिल को रेच्ट करने के लिए तमाशा होना जरूरी है पताना इससे क्या होगा इससे थोड़ा कलर आ जाएगा और मीडिया में भी बहुत हिट हो जाओगे एची बात नहीं है सर आप हमारे रोल मॉड आपने सब कुछ मिट्टी में मिला दिया आपने मुझे धोका दिया है सर जाने दो यार लेकिन जरूरत पढ़ने पर हमें प्यार करने वाले हमारे खिलाफ हो जाएंगे खेर जाने दो मुझे हतकड़ी कौन डालेगा भाई लतीफ या भाई बालन हमें छोड़कर कही नहीं सबस्टाइए हमें सबस्टाइए सबस्टाइए थोमस पुझाकरन का बाप हूं मैं उसे क्रॉस में लटकाकर तुम चैन से जिन्दगी जिए इस धोके में मुझे रहना तुझे जिन्दा नहीं खोड़ूगा मैं लीज़ आठ छोड़ मेरा बेटे को पालते पर धंग से पालना चाहिए नहीं तो पालने का दोश होगा एक पता जी के पालने का करमदोर से पुझाकरन कान खोल कर सुन ले तुने मेरे बेटे को मारा है तुझे बरबात नहीं किया तो मेरा नाम पुझाकरन नहीं अब कोड का समय नहीं है हमारे पास तुझे यहीं सजा मिलेगी ए मारा इसको कान खोलकर सुन ले ये लाथ मैंने तेरे सीने पर मारी है दूसरी मारूंगा तुझे नहीं कर पायागा तुझे पैसे और पावर का गमन कुछ ज्यादा ही हो गया है चलो आइ क्या आइ क्या अए गाए काए और यू खिर भग उते आपके रगे तुम मुछ से थाओ मुछ से थाओ तो अज़े रातू लाइफ इस लाइफ, फन इस फन जंदगी को फन मत बनाना, जंदगी को फनी मत बनाना यह मेरे एक्सपरियंस की बात है ओके सर आपने बचा इसलिए थैंक्स बोलने आया अगर आप टाइम पर नहीं आते तो वो तो हमारा बैंड बजा देता थैंक्यू सर कौन है वो लोग मुझे नहीं पता सर इस पब में तो उन्हें पहली बार देखा है वक्त जाद होगे तुम लोग घर निकलो सर आपका नाम बाल चंदरन आप क्या करते हैं सर कुछ करने के लिए ही इस धर्ती पर आया हूँ और इस धर्ती नहीं रास्ता दिखाया है रियल एस्टेट ब्रोकर क्यों सही रास्ता क्या तो अगर किसी को लेना देना हो तो मुझे बताना हाँ शराब नहीं जग है सर अपना नंबर देंगे क्या लेख लो 9594999966 लेव में मैसेज सर हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है हम आपको ट्रीट देना चाहते हैं मना मत कीज़ेगा प्लीज देखते हैं के पेंटच थेंक यू साइ यू से रियल हीरो हेलो सर मैं रहुल बोल रहा हूं रहुल बोलो अज अब फ्री हैं क्या तोटली फ्री हम सारे दोस्त एक नाटा का प्लान कर रहे हैं एक गेट टूगधर हैं अप सकतें क्या यही मेरे घर पर गर पर डैडी मम्मी नहीं है गर में खेलने के लिए कोई नहीं अप आएंगे ना ताइम एनी टाइम है हालो हालो सुनाइँ दे रहा हैंके एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट राहुल अच्छा यह आवाज हैं मैं एलेक्रिसिटी ओफिस में बिल भरने के लिए गया था वहाँ पर पाटी हो रही है वहीं से यह आवाजे आ रही है मम्मी जी, बिल्कुल सच कहा रहा हूं मम्मी जी, क्या कहा, मैं सच कहा रहा हूं वो पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ने में बहुत ब्रिलियन्ट है वो, हमेशा किताब हाथ में रहती है, पोन पर बात करने का भी, उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं रहता है मम्मी जी, मैं जूट क्यों बोलूँगा, सच कह रहा हूं, मेरे अलवा कौन ख्याल रखेगा उनका, उनको देखकर मुझे बहुत सुकूर मिलता है मम्मी जी, क्या कहा मालकिन, यूरो बेस दीजिएगा, राउल बहुत पसंद करता है, आज से पेट्रोल 20 रुपया बढ़ गया है मालकिन, चीक है, बहुत अच्छी मालकिन मिली है, मेरे लिए तो मज़ा ही मज़ा है, राउल बाबा, राउल बाबा, सुने, मैंने यार के बंबी से बा हाई दाने वाले है, राउल जैसे जिए, इसना मना एक गिया हुने है, लेकिन मेरी बात मानने पड़ेगी, यह सा बंद करना पड़ा का आपको सब्चेरो, नहीं तो मैं सब कुछ बता करदा का, अपनाय चीजिए कर देरो, यह राहूल, तेरा यह मामा न पालत हो गया है, म यहां प्यार से मामा बोलता है यह इसका बड़ापन मुझे शक है सर आपके पैंट कमर के उपर या कमर के नीचे सर आपके बहुत के बाल के जैसे बिल्कुल गने आ आपको देखकर किसी की यादारी है मुझे समझ भी नहीं आ रहा है को नहीं है इसके साथ किसी इंसान को मैं पहली पर देख रहा हूँ इसे भर के दुबार आजाओं राहूल तुम इने अंदर लेकर जाओं है हाई है नहीं है हाई हमारी फ्रेंड्स प्रिया एंड मॉनिका है हम शुरू करें तु स्टार्ट विद योर चोईस नो योर चोईस सर यह क्या बार है इसके पापा का कलेक्शन है पर जब भी मौका मिलता है यह मौके प्चॉका मारी देता है एश करता है यहाई आप इसे लिजे पापा पैरी से ले क्या है एपसेंडी रॉंग एपसेंडे हो आप बैठिये ना फ्रेंच वहां की खास शराब है ये सो मैरी मिक्स अराउंड इस अलकोहॉल पूरे वर्ल्ड में इसका जवाब नहीं सर इस माइ फेवरिट टाइटेनी की कपल ने भी आखरी इसे ही पिया था सर और वैसे इसका नाम ग्रीन फैरी भी है कैसा लगा मेरा ग्यान सब पढ़के लिया है क्या हाओ लाइसस लेने के लाएक अभी नहीं हुआ हूं मैं यह सेंड ओल्ली इन साइक्लोपीडिया ऐसा कुछ नहीं है जो यह नहीं जानता हो तुम्हें पता है व यह पीटर हमारा फ्रेंड है यह गार्णिंग करना इसकी होबी मैं बताता हूं वैसे इसे सब आता है खाना भी अच्छा बनाता है मैंने इसे कहीं देखा है घर कहा है बंगलादेश कोलूनी में कोकिंग जानते हो यह आत्मीं मुझे थोड़े दिन के लिए नो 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 कोमेंट्स और फोटोस है यह जात्ता लणका कौन है यह चंदु है मेरा दोस्त है वो आज यहाँ आएगा नो ही सैटलिं पैंगलोर वैसे हम लोग तो सिर्फ फेस्बूक फ्रेंड्स हैं आप फेस्बूक के हो क्या यह तो बच्चों के लिए है मेरे पास टाइम कहा है इस कि अप बच्चों के मेरे लोग अवर्ल्ड वर्ल्ड वित नो लिम्युताशन से लिए हुँँँए है वाट है मनलन भाई आपको अपको अपने अपने पाने की पी गया अब हमे के आम एक गाना सनने चाहत है हम्यो है वह न जाईलियोग दो पएगलो उर्यो कर दो कर दो प्रेस वाले और चैनल वाले पागलों की तरह बाते करने लगे पुझा करन के बेटे के बारे में इन्वेस्टिकेशन करने वाली टीम बेकार है नलाइक है गवर्मेंट भी हमारे उपर प्रेशर डाल रही है और डीजीपी अपनी हर बात में आग उगल रहे हैं एनिवे हम लोग इस केस को वापस शुरू करेंगे हमें किसी भी तरह इस केस को अब क्लोज करना है आपरेशन्स विल बी डेड़ली सिक्रेट मीडिया को पता नहीं चलना चाहिए सो एवरीबड़ी शुट गेट रेड़ी बाइ मॉर्निंग शाप सेवन थरड़ी ओके ओके सर गुद नाइट इसके पापा कहा है पिताजी अंदर है क्या काम है जो बुला कर लाओ पिताजी पुलिस अब इस तरह के केस में पुलिस तो यहां हमेशा तंग करती रहेगी यहां आती रहेगी हम यहां से कहीं जा भी नहीं सकते हैं अब यह पुलिस हमें नहीं छोड़ने वाली है अराम से यहां बेटे चल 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 बाट चल लिए पर दोखार रहें चलो गाड़ी में बैठों ने पर दी बीमार है ठेक हो जाएंगे तब ही ने ले जाएंगा तो पुलिस सवाल करेंगा तूँ हाट सवाल करेंगा चल बेर साथ अधिए पहले था रहा है जो में अधिजिए पूंधवा से कुल अधिए अधिए बीपार अधिक तो अधिए पहले है तुम चुन आपकेशन अधिए अधिए उसनी जो तारो अधिए चलो उत्रो, उत्रो, सर, साइन्टिफिक इड्विस्टिकीशन, आप नहीं जानते क्या, मुझे उपर करके डर आने वाला वक्त खतम हो गया, वो भी 60 साल वाले एक बुज़र्ग को, अच्छी बात नहीं है, तुम इस पर विश्वास मत करो बाला, उसे जरूर हाट अटेक आया था, उस आदमी ने इससे पहले कभी आइसी सिच्वेशन फेस नहीं की, सो, सो हमारी पुलिस है न, मैं सब जानता हूँ न, कि कैसे ये आत्मातिया बना देते हैं, कतल होगा और ये उससे आत्मातिया बना देते हैं, मैं सच कह रहा हूँ, पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में ब्लड काफी ज़्यादा आया हुआ है, दॉक्टर चंद्रबाबू के रिपोर्ट है न, मैं विश्वास करता हूँ, तुम्हें विश्वास करना ही पड़ेगा, एक दिन पहले ही मैंने उस आदमी के बारे में पूछताच की थी, उसकी हिस्ट्री बिलकुल साफ है, लेकिन पुझा करन के केस में इसका कोई लेना देना नहीं है, तो फिर जान कर उसे क्यों औरेस्ट किया, टोटल मिस्टिक, छे माई को वो पुझा करन एरपोर्ट गया था, लेकिन फ्लाइट पर नहीं चला, और वहां से बाहर आने के ल अभी हमारे पास सिर्फ दो दिन का समय है, तब तक हमें ये फाइल डी जी पी के टेबल पर रखनी पड़ेगी, उन्होंने का है, रखेंगे, पुरानी स्टाइल छोड़ कर ज़रा स्मार्ट बन जाओ, जैनता मत करो हेलो, हेलो सर, मैं राहूल बोल रहा हूँ, मैंने दो-तीन बार ट्राइ किया था, हाहा, मैं ज़रा सो गया था, क्या बात है राहूल, इस फ्लाइट नहीं आ रही थी, तो मैंने सुचा, आपको फोन कर लेता हूँ, डिश्टब तो नहीं हूँ है, सर, हे नथिंग, सच कहू तो मैं तुम लोगों को एक, एक ट्रिप पर बुलाना चाहता हूँ, तो बताओ कि कला आओगे क्या, मैं तो अभी से रेडी हूँ, रही श्याम के बात, तुसे मनाने के जिम्हदारी मेरी, चंदन कुट्टी को भी लाऊं क्या, हमें पीटर भी चाहिए, कुक, डन, गुद हम यहां क्यों आए, यह जगे तो हमारे प्लान में नहीं थी, प्लान छोड़ो, यह जगे कैसी बताओ, यह 200 साल पुरानी है, यह हमारे यह वाले विदेशियों के लिए बनाई है, आपने हमें अच्छा सर्प्राइज दिया, नाच गना होगा ना, थैंक्यू बालन सर्प् सामानंदा ले आओ, अभी दो दिन के लिए यह हमारा सामराज है, नाइस प्लेस, बालन भाई यह जगे किसकी बताओ ना, यह हमारी जगह है, मतलब कि आपकी जगे, तो मैं चाहिए तो तुम ले लो, सच कहूँ बालन सर्, बहुत खुबसूरा जगह है, मैं एक फ्रेंड क सारे बाथूम्स, इस्थार में बाथ रोंस अटेजट है, घे फ्रेस वरी सुन फस्स, फस्ट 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 वह ज़ो ओ पीटर खाने से पहले प्रे नहीं करते हो क्या यह, आसा आम इस ज्यकोने जानते हो क्या नहीं मैंने ऐसी पूछा सच में नहीं जानते यह बालन भाई का है क्रिया ह्त्रेटका अपना इरिया है न फिस रही अंधाज तो लगा नहीं जानते कि एक काऊंझे अगर हॉंटेट जगा हो तो घर लेने का कोई फारदा निये कोई भी फायदा नहीं है मुझे अच्छी तरह से पता था फिर भी मैंने इसे खरीद लिया ऐसा क्योंकि आपने आप लोग डानते हैं थॉमस पुंजा करन को वह यहां क्यों आएगा वह तो बीच में जो जे जगे पर मरा है वहीं उसका भूत रहता है यह काति लोगों को पता नहीं है तुम्हारे ड्रामे का अंत हो गया आप हम लोगों को क्या समझते हैं हम अंडे से निकले हुए चूजे हैं आप प्लान करके हमें यहां पर लेकर आए आप हम सब को जाल में फसाना चाहते हैं आपको क्या लगताम जूटे पुलिस वाले को पहचानेंगे नहीं आपका भांडा फूट चुका है विदिन सेकें हैं आप लोग हमारे बारे में सब कुछ जान चुके हैं विए नो अधर आप्शन्स यूँआ टू देंज्रस अग्राइव अग्राहूल शाम पीटर चंदन थॉमस बंजा करन पॉलिटिकल डाउन को चाला किसे लाकर तडपा तडपा कर मार डाला और सुली पर चड़ा दि बॉन क्रिमिनल्स नो नॉट क्रिमिनल्स वी अरोंगों का प्लान और अक्शन सो ब्रूटल मारने और मरने वाले जैसे पिशाच लोग हो तुम लेकिन तुम मेरे टागेट नहीं हो पता है कौन है पुझा करन का राइट हैं जोर्ज जोसफ उसे धून कर निकाला था मैंने और तुमारे पता को जो बंगला दाल में दिया था ना वो मेरी नजर में पढ़ गया यह बंगला और यहां पर कुछ मिलेगा यह सोचकर में हाया जादात पर आईश करने वाला एक लौता बेटा श्याम होटल ब्राइबन में म्यूजिक नाइट पे तुम लोगों के साज हुकांड हुआ इट वस प्लैंड आपको कुछ भी नहीं पता और कभी पता होगा भी नहीं थामस पुझा करन को हम लोगों ने नहीं मारा है उसे जानना है तो फेस्बूक ओपन कीजिए आप खुछ जान जाएंगे एक बार बताओ कोई भी ऐसी हरकत करेगा तो हम उसे नहीं चोड़ेंगे इंडिय विज्वाल रिमेंज से कोई फाइदा नहीं तुम लोग जिंदगी का रास्ता भटा गए और गलत रास्ता पकड़ा है तो इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं गलती सिस्टम और समाज की है प्यार से तुम लोगों को पालने पोश्टने वाले तुम्हारे नहीं सुनी है ना जाने कितने महीं गुजर जाते हैं उनका एक फोना है ऐसे हैं मेरे पैरेट इतना बड़ा वंगला और साथ में एक कुटा मम्मी कुटे को पसंद करती है पर मुझे नहीं आप जानते हैं कि मेरे पापा भी डॉक्टर है एक क्रूल हुमन बीइंग है वो पर मात पर गलते निकालने वाला और डाटने वाला जानवर है वो अ डर्टी डविल है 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 मुझे कोई फालतू बात नहीं सुननी है I need answers from you no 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 I asked you simple bloody question and I need a simple bloody answer from you okay yeah that's right stop it I say oh mom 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 hey mom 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 mother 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 bloody bitch what the hell you think and do it kya hai ऐसा तुम इसे राइजिन बोलती हो I will kill you bitch I will kill you I will kill you mom mom I hate him I hate him I hate him एक आदमी को मार दिया तो सब कुछ ठीक हो जाएगा क्या इन लोगों ने पुझा करन को नहीं मारा मैंने मारा कैसे कैसे पकड़ो भाईया मेरी प्यारी बहन निशा वही मेरी जिंदगी थी उसके माँ बाप भाई बहन सब कुछ मैं था बस एक गलती की बहन साथ और बढाईया मेरी था वही जा कुछ भाईया था झाल झाल यह क्या उसकी चाहत को पूरा करने के लिए उसके चेरे पर मुस्काल लाने के लिए मैंने उसे एके लिए जाने जिलिया क्या क्या हुआ दाजी इसा बेटी स्कूल से अभी तक घर नहीं लोटी है मेरी इसा है बगवार जीसस मेरी इसा है आ, पीटर पीटि अब नहीं रही शopardy मुझे चरर, मुझे चरर, मुझे चरर. बेगा, गीरी, लोुजे, मुझे, मैं इसके, लुटा, मैं एगा, रहला, जिए, जार, आ टो जार, आए टार, यह acompan। पोड़ो वितन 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 और आत ङोड़ो वितन कि रुवय वितन वितन कि वितन बाया बाया इधरा बाया क्या हुआ पीसा मारी नहीं थी उसका कतल किया गया पिताजी मां से बात करे थी तब मैंने सुन लिया हम किसी से कहेंगे तो बोलग हमें भी मार देंगे ऐसा कह रहे थे तुम बारिश में भी क्यों रहे हो चाते में आजाओ अली भाई कौन है आजा तु चाते में आजाओ नहीं कौन है सिर्फ मुझे यह बताओ तुमस पुझा करेंगे केस बनाने नहीं देंगे रिपोर्ट भी नहीं लिखने देंगे पुलीस और डॉक्टर चंदरबाभु को मर्करे स्टेट में बंगला और दूसरों को पैसा जॉर्ज योसप ने ही दिया था पीठर उस दिन गाड़ी मैंने ही चलाई थी लेकिन अब मुझे आपने मुझे जूट क्यों का मैं क्या कर सकता था पीठर वहां मैं 35 सालों से काम कर रहा हूँ अगर तुम्हें ये सब बता देता तो वो लग मुझे मार देते पीठर ये सब जानते हुए भी मैंने अपने दिल पर पत्थर रखकर ये सारी बाते मैंने तुम से छुपाई पीठर उसे बहुत बुरी मौत मारेंगे उसे बहुत बुरी मौत मारनी है उसे छोड़ेंगे नहीं उसे हम खत्म करके रहेंगे वो कुवेत यात्रा पे जाने वाला है अली भाई ने पीतर को बताया था हम इंतिजार करेंगे उससे खत्म करना है इसा की चांद उन्जा करन ने इसी बंगले में ली थी हाँ सही किसकी खतरनाग मौत भी यही होनी चाहिए हमने यही फैसला किया है हुम हाँ चल भाई भाई अली पहले लेट थोका है थोड़ा जलते हैं मैं आपको बिल्कुल वक्त पर वहां पहुचा दूँगा गैरंटी लेता हूं आ थो करें करें दो लो पार आप किया करें है कैसा बोला तो पेसा ही करूं कि प्रेंट नहीं है पहार निकालो इससे चलो अजा उठाते हैं जल्दी जल्दी गाड़ी में डालो जल्दी करो जल्दी करो अंदर आपको एयरपोर्ट जाना हुआ एंट्री पास बंद कर दो ठीके ना अलिवाई फोन बंद करतो और घर ने जाके अन करना किसी को मालो नहीं चलना चाहिए चलो जगचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच कर दो पंद सिर्ष पल வर्म הי detail पहलग एका बाल ए्ट hai कर दो आ से कर दो कारो खिर भुझ, जर है कौन हो तुम लोग मुझे यांग क्यों लग आए हो मैं कौन हो तुम लोग जानते रही हो जानता हूँ सेक्स ड्रक्स वाइलन्स थोमस पुंजा करंड की जिन्दगी है ले आखिर क्या चाहिए तुम लोग को यू कांट गिविट बैक नौ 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 मैं कुछ नहीं जानता कुछ नहीं जानता पता कमी न है जिल्ला जोर दे जिल्ला एक छोटी सी पंची की इसा तुटी मेरी बेन ने क्या भिगाडा दक कमी ने है तुछ तर्पाचा कौका मारेंगे हूं यह सब छोटी बाते हैं एक मिनिट है जोर्ज मैं बोल रहा हूं थामस तो पहुंच गया पहुंच गया तरी यात्रा कैसी रही जैसा हमेशा रहता है वेरी कमफटेबल जैस काम के लिए गया था वह काम हो गया क्या हूं हो गया कभी ऐसा भी हुआ है कि तेरा काम सक्सेस नह ए को क्यो को को तुझे अशानी से नहीं मरेगा पुझा करन तुझे और तडपना होगा मैं जनना चालता हूँ मेरी बैन के साथ तुने बता बता था बता था बता था कि मैं बता हुँ मैं बताइँ मैं बता हुँ झाल झाल I was mad Now it's my turn अब बताईए क्या हम क्रिमिनल्स हैं जिसकी हत्य हो ये वो अच्छा आदमी था है बुरा हम नहीं जानते चाहे कुछ भी हो एक आदमी को मानना गुना है कानून इसकी सजा जरूर देगी एक लड़की का रेप करके उसे मा डाला आप उसे अच्छा कर रहे हैं शरम नहीं आती आपको ये चाहे कुछ भी बोले हमें उससे क्या ये प्राब्लम यहीं पे खत्म होनी चाहिए आप जैसे आदनी को मारने का मन नहीं कर रहा है लेकिन आप हम तक पहुँच गए और अपनी मौत को दावत दी इसलिए जर अपने दिमाग का इस्तिमाल करो तुमारे गन पॉइंट पर मैं हूँ अगर बेटा गोली मारे तो बाप हसकर मौत को गले लगा लेता है यही मेरे मन है कम आन शूट में बहुत बार आपने हमसे प्यार जताया हमें भी अच्छा लगा अब नाटक का कोई स्कोप नहीं है नाटक चाहे कुछ भी कारण हो किसी के गन पॉइंट पर मौत का इंतजार नहीं करेगा यह वाला भाई सिर्फ तुम्हारे अलावा वोट नॉंसेस यू आ टॉकिंग रुग्जा शायदी कुछ कहना चाहता है हाँ कुछ कहना चाहता हूं यह बेटी की जिम्मेदारी नाने भाने वाला पिता इससे अपने गुना को माल लेना चाहिए चंदन अलियास नवीन बालचंद्रन तुम्हारे नाम पर जुड़ा हुआ बालचंद्रन वो मैं हूँ तुम्हारा पिता हुँ एक आदमी के बारे में मां हमेशा बताती नेती थी लेकिन मुझे उसका चेरा याद नहीं रहने दो यह हक मैं कभी नहीं चाहता हुआ उसके काविल नहीं हूँ मैं एक दिन सस्पेंशन ओर्डर मिलने के बाद जब मैं घर पहुंशा अस वक्त तुम बहुत चोटे थे एक दम नन्हे थे तुम अब तक तुम कहा गेती हुआ है का आ गए थे तुम यह बताओ अच्छे मेरा बच्चा बीमार हो गया है कब तक आस बड़ों स्वालों से पैसे उधार लेकर इस तरह से घर चलाती रहूंगी बताईया मुझे ठाक चुकी हुम तो मैं मुझे बताना जो यह देना इतनी रात गए बच्चे को लेकर आपको किस दारों केटे में ढूंटी मुझ पर इस तरह से शक करते हुए आपको जरा भी शर्म नहीं आई च्या लगता है आपको किसी के साथ गुल्छारा उड़ाने गई थी आपकी वज़े से आज हम आपको परियार मर याजी क्या कहा तुने है अब क्या करें अब क्या करें अब क्या करें सपना देखा था वो ये जिन्दगी बिलकुल नहीं है पत्नी को हमेशा बदी का साथ देना चाहिए ये उसका करतव यह है लेकिन पत्नी के मन में क्या है ये भी बदी को जानना चाहिए आपके शराब में हमारी सिंदगी बरबाद कर दी है आप हमेशा सर्फ अपनी बारे म और बड़सों के बाद मैं ये जान गया कि तुम मेरे बेटे हो ये चथा कौन है ये चंदू है हमारा दोस्त है ये आज यहां आएगा क्या नो सेटल इन बैंगलोर तुम और जैश्री वहां बहुती खुशी से रह रहा है ये मैंने सोचा लेकिन मेरे सर घूम गया जब मैंने ये देखा कि तुम इन लोगों के ग्रूप में शामिल हो मैं इनतजार कर रहा था अपने पिता से मिलने का लेकिन आपका भी नहीं आए मुझे से मिलने आया था सब कुछ जानकर तुम्हें बताने के लिए सोचा था मिलने के लिए आया था लेकिन तुम लोग जहां रहते हो वहां जैश्री के सामने आकर तुम से मिलना नहीं चाहता था मैंने तुमसे स्कूल में मिलना चाहा लेकिन वहां भी मना कर दिया गया गार्डियन के इजाज़त के बिना एक पिता भी अपने बेटे से नहीं मिल सकता कह छड़ो एक जुवे की तरह होती जिंदगी ये मैं नहीं समझ पाया सच मनी अपने बेटे को परवरिश नहीं दिने वाला बाप मैं हूं तुम्हारे पारण पोशन में मेरा कोई हिस्सा नहीं है पिर भी मैं खुशों कि तुमसे मिल लिया अब मैं अपनी सिम्हतरी निभाऊंगा ज़रूर निभाऊंगा क्योंकि आज तक मैं ऐसा नहीं कर पाया इस दुनिया में तुम जैसे नौजवानों का शांदा टैलेंट वेलपावर ज़रूरी है थामस पुल्जा करन को किस ने मारा बदला या दुश्मनी ये किस ने किया यह हम नहीं जानते हमें इस बारे में कुछ नहीं पताना और तुम लोग भी इस बारे में कुछ नहीं ज देख लेंगे एक टूर पड़ जाएंगे फ्रेश हो जाएंगे और एक नहीं जिन्दगी जियेंगे क्या हुआ मैं आप से बात करना चाहते हूं इस आधी रात को आधी रात है मैं जानता हूं और यह काफी देर हो गए यह भी जानता हूं बट आइम सीरियस बोलो बाला क्या बुनना है तुम्हें बात यह है कि यह बात आप जानना चाहते हैं न थामस पंजा करन के कातिलों को मैंने ढूंड लिया है आप उस आधमे को जानते हैं बाला चंदरन से आए पुलिस अंडर सस्पेंशन बाला पुलिस वाले ने एक क्रिमिनल बनकर यह अच्छे से डिजाइन किया था कोई सुबूत ना मिले इसका पूरा खयाल लखा था मैंने आपको मिस गाइड किया लेकिन अब तुम इसे क्यों कबूल कर रहे हो गुनेगार हूँ इसलिए नहीं ये भी मेरी बदनस्सी भी है बास सीधी सी है कि अब मैं ज्यादा दिनों तक इस बात को चिपा नहीं सकता है इंटरवल में पता चल जाता है कि क्लाइमेक्स के है अब मैं ज्यादा लंबा नहीं खीचने चाहता है थामस पुंजाकरन के सारे राज मैं आपको बताऊंगा सारे काना में बताऊंगा लेकिन अभी बस इतना ही बाकी रात के बाद कि कोई आपसे मिलने आया है कि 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 चवदा साल हो गया हम दोनों को मिले वह यह सच है अपने बेटे को बढ़ा करने में मैंने बहुत तक्लीफे सही है यह मैं समझ सकता हूं कितनी तक्लीफे उठे होगी मेरे बिना उससे बढ़ा करने में मैं समझ सकता हूं और से मिलने के बाद मैं सब समझ क academy उसकी परवरिश करने में मुझसे कोई गलती हो गई है क्या कि नहीं गलती तो मेरी है दो दिलू के प्यार को मैं नहीं समझ पहुआ है बिलकुल नहीं समझ पहुआ है जिन्दीगी हाथ से निकल जाएगी लेकिन अपने हैंकार में मैंने ये बात नहीं समझे आप से मिलने के बाद अब और भी ज्यादा दुखी है टाइम हो गया मैं चलती होगा जेश्री अब ही मेरा कुछ भी अगर बाकी है तो वो तुभारे और तुभारे बेटे के लिए ही है झाल झाल